हेलो गाइस, आइए हम लोग Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple coin के चार्ट को एनालिसिस करते हैं। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत कर तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत कर रहे हैं। हमने आपको कल ये बोला था कि ये मार्केट जो है, चूँकि इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट नहीं किया था मार्केट ने, आप जाके देखिएगा, तो इस ट्रेंड लाइन को मार्केट ने सपोर्ट नहीं लिया था और मार्केट वहाँ से बाउंस किया था। तो आने वाले समय में मैंने ये बोला था कि ये हो सकता है कि मार्केट आपको यहाँ पे आकर के अगेन एक बार बाउंस करे। तो अब यहाँ पे <clears throat> market में सिक्सटी नाइन थाउजेंड से सेलिंग आई है और ये नीचे से जो आपका टारगेट था, आपका ये जो टारगेट, ये जो टारगेट मैंने दिया था, उसके बाद ये टारगेट था, ये दोनों टारगेट हिट करने के बाद मार्केट नीचे आया और यहाँ पे फिर मार्केट रुका नहीं है, थोड़ा टाइम पास करने के बाद ये नीचे आ रहा। तो अब आपका टारगेट जो है सो sixty four one ninety seven या सिक्सटी फोर टू हंड्रेड का टारगेट यहाँ से अगर ये नीचे आता है तो यहाँ तक के टारगेट आप लेके चलिए। फिर ये ट्रेंड लाइन है, फिर यहाँ से टाइम पास करके अगर ये ऊपर निकालेगा तो एक नया हाई लगाएगा और नीचे लगा, नीचे आता है तो फिर एक नया लो लग जाएगा आपका, ठीक है, क्योंकि ये मार्केट एक साइडवेज जोन में आपका ट्रेवल कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात आती है, ध्यान से देखने वाली बात है कि हमें क्या करना चाहिए। तो हमें अभी शॉर्ट करके चलना है, यहाँ तक टारगेट रहेगा आपका सिक्सटी फोर टू हंड्रेड का। अभी तीन हज़ार पॉइंट का फॉल हमें दिख रहा है यहाँ से, अगर ये फॉल कंटिन्यू होता है तो तीन हज़ार पॉइंट आपको नीचे आपको मिलेगा। चलिए हम लोग अब आते हैं Ethereum में। Ethereum यहाँ टाइम पास करेगा, इसलिए टाइम पास करेगा क्योंकि Bitcoin नीचे आ रहा है तो ये भी नीचे आएगा। और मैंने जो आपको कल जो ये टारगेट जो दिया था Ethereum उसको हिट किया है, फिर नीचे आया एक बार price action के साथ, अभी नीचे आ रहा है, तो हो सकता है कि इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन करके अगेन यहाँ पे आ जाए या यहाँ तक आ जाए, फिर जो ऐसे यहाँ से बाउंस करेगा तो ऊपर जाएगा और नीचे आ गया तो फिर और नीचे जाते जाएगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। फिलहाल Ethereum जो है सो अभी यहाँ पे स्टक है क्योंकि Bitcoin जितना चल रहा है Ethereum उतना नहीं चल रहा, थोड़ा सा यहाँ पे इशू आ रहा है, ठीक है, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट उस पर। ये है आपका Ripple coin का चार्ट और यहाँ पे देखिए Ripple coin ट्रिपल टॉप बना दिया है। तो अगर ये इस लेवल के नीचे निकलेगा तो समझना कि प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। और ये ट्रेंड लाइन जो सपोर्ट बन रहा था, अगर यहाँ से, अगर इस पूरे बाइंग को अगर ये ऑब्जर्व करता है और नीचे आता है तो ये नीचे आ सकता है। इस चीज़ का हमेशा आप ध्यान रखिएगा क्योंकि Bitcoin अगर नीचे आएगा तो बाकी सबको खींच के नीचे लेके आएगा। और यहाँ पे एक ट्रिपल टॉप भी बना हुआ है, तो हमको इस लेवल को ध्यान रखना है। आपको Ripple coin में आपको पॉइंट फाइव फोर या पॉइंट फाइव फाइव के लेवल को ध्यान रखना है। हो सकता है कि अगर ये नीचे आए तो और नीचे, ऊपर निकलेगा तो फिर पॉइंट सेवन जीरो तक का अपन टारगेट लेके चले गए।
अब हम लोग आ जाते हैं आपके Litecoin पे। तो Litecoin भी आपके टारगेट हिट किया है, जो हमने ऊपर का टारगेट लगाया था उसको हिट करने के बाद ये नीचे आ रहा है। तो अब यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर ये इस लेवल को निकाल देगा, इस लेवल को या यहीं से अगर यहाँ पे आ जाएगा तो ये यहाँ तक आ जाएगा, मतलब या फिर सिक्सटी सेवन डॉलर तक आ जाएगा, मतलब कि ये सात आठ डॉलर का फॉल यहाँ पे दिख रहा है आने वाले समय में। अगर इस लेवल को निकालता है तो ये आते चला जाएगा। और अगर यहाँ से बाउंस करे या Bitcoin बाउंस करेगा तो ये भी बाउंस करेगा, लेकिन Bitcoin में बाउंस करने की संभावना मुझे कम लग रही है। अगर एक अगर Bitcoin में अगर सॉलिड कैंडल क्लोज होता है तो फिर वो खींच के लेके आ जाएगा नीचे, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, मैंने चारों का लेवल बता दिया है। और यहाँ पे ऊपर साइड में आपको थोड़ा सा यहाँ पे आ, अब ये जो है इस लेवल को थोड़ा सा आप ध्यान रखना पड़ेगा। और नीचे साइड में अगर इस लेवल को निकालेगा तो आप यहाँ तक का टारगेट लेके चलिए। और फिर जो है सो ये ट्रेंड लाइन का आप मेन टारगेट लेके चलना है। अगर इस लेवल के नीचे क्लोज हो जाता है तो इस ट्रेंड लाइन का मेन टारगेट लेके चलना है, ठीक है। और आपको Bitcoin के ध्यान ध्यान रख के चलना है।